लोकसभा चुनाव को लेकर प्रचार पूरे चरम पर है और विपक्षी गठबंधन के भी सभी दलों ने पूरा जोर लगा रखा है। और इसी कड़ी में कांग्रेस नेता राहुल गांधी महालक्ष्मी योजना को देश की अगली सरकार बनाने वाली योजना करार दे रहे हैं, तो वहीं अखिलेश यादव और तेजस्वी यादव ने एनडीए गठबंधन पर निशाना साधा।
लोकसभा चुनाव की बढ़ती सरगर्मी के बीच विपक्षी इंडी गठबंधन ने प्रचार तेज कर दिया है। कांग्रेस नेता राहुल गांधी ने कर्नाटक में जनता को संबोधित करते हुए कहा कि महालक्ष्मी योजना हिंदुस्तान की अगली सरकार बनाने जा रही है। उन्होंने कहा कि हर परिवार में से एक महिला का नाम चुना जाएगा और साल के एक लाख रुपए उस महिला के बैंक अकाउंट में चले जाएंगे। तो वहीं कांग्रेस महासचिव जयराम रमेश ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि कांग्रेस सत्ता में आएगी तो आरक्षण का प्रतिशत पचास फीसदी तक कर दिया जाएगा।
महालक्ष्मी स्कीम हिंदुस्तान की अगली सरकार बनाने जा रही है। हर गरीब परिवार की लिस्ट बनाई जाएगी, करोड़ों लोगों की लिस्ट बनेगी, हर परिवार में से एक महिला का नाम चुना जाएगा और साल का एक लाख रुपया उस महिला के बैंक अकाउंट में चला जाएगा।
दलित, आदिवासी और ओबीसीओ के लिए जो 50 परसेंट की सीमा सुप्रीम कोर्ट ने तय किया था उन्नीस सौ बानवे में, उसको हम बढ़ाएंगे।
समाजवादी पार्टी प्रमुख अखिलेश यादव ने बदायूं में एक चुनावी सभा को संबोधित किया। उन्होंने केंद्र सरकार की अग्निवीर योजना पर तंज कसा।
ये खाकी वर्दी वाले भी कभी-कभी गुस्सा दिखाते हैं। ये लोग भी समझ लें कि बीजेपी अगर दोबारा सरकार में आ गई तो इनकी तीन साल की नौकरी हो जाएगी।
राजद नेता तेजस्वी यादव लगातार प्रचार में जुटे हैं। उन्होंने गठबंधन की जीत का दावा करते हुए भाजपा एनडीए पर हमला बोला है। उन्होंने कहा कि इस बार बिहार की जनता मुंहतोड़ जवाब देगी।
उनका सुफरा साफ हो गया है भाजपा का, एनडीए का, और पूरी तरीके से इस बार बिहार की जनता सबक सिखा रही है भाजपा और एनडीए को।
Democratic progressive Azad party DPAP के प्रमुख गुलाम नबी आजाद ने कहा कि जम्मू कश्मीर में विधानसभा चुनाव पांच साल पहले ही हो जाने चाहिए थे। तो वहीं बारामूला लोकसभा सीट से जम्मू कश्मीर नेशनल कॉन्फ्रेंस के नेता उमर अब्दुल्ला ने अपना नामांकन दाखिल किया। उन्होंने कहा कि 20 साल बाद मैंने लोकसभा चुनाव के लिए अपना नामांकन भरा है। इससे पता चलता है कि जम्मू कश्मीर में जमहूरियत का क्या हाल है। तो वहीं पीडीपी प्रमुख महबूबा मुफ्ती ने कहा कि उन्हें लोगों की बहुत अच्छी प्रतिक्रिया मिल रही है।
नहीं, मैं अभी एक महीना पहले पब्लिक मीटिंग करके गया था। राजौरी पुंछ मेरा दौरा पाँच दिन का था, बहुत सफल रहा था, लेकिन कैंडिडेट को लाना ज़रूरी था, तो आज हमारे साथ कैंडिडेट भी था।
और हमने नौशहरा से कार्यक्रम शुरू किया तो बहुत अच्छे कार्यक्रम रहे।
अब तो वो सिर्फ अब की बार दोबारा हुकूमत बनाने का दावा कर रहे हैं। चार सौ तो वो कब के भूल गए। अब जैसे जैसे आपके फेज बढ़ते जाएंगे वैसे वैसे उनका नंबर भी कम होता जाएगा।
रिस्पांस तो अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा है। सभी बरादरी के, सभी मजहब के लोग आ रहे हैं मेरी मीटिंग्स में और ऐसा लगता है कि लोगों ने एक दिल बना लिया, मशवरा कर लिया अपने साथ।
पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने तेहट्टा में चुनावी सभा को संबोधित किया। उन्होंने चुनाव आयोग पर निशाना साधा। तो वहीं ओडिशा के मुख्यमंत्री और बीजेडी प्रमुख नवीन पटनायक ने ओडिशा विधानसभा चुनाव के लिए उम्मीदवारों की सूची की घोषणा की। दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल की पत्नी सुनीता केजरीवाल ने गुजरात के भावनगर में रोड शो किया। Bureau report, DD news.
तो भरी गर्मी के बीच चुनाव प्रचार में।